vedanta की बात करें तो पिछले तीन महीने बहुत ही शानदार रहे। ढाई सौ रुपए का भाव था इसका मार्च में और उसके बाद हमने इसमें पांच सौ रुपए के ऊपर के भी स्तर देखे। बहुत ज्यादा हमने ऊपर से कोई प्रॉफिट टेकिंग देखी भी नहीं है। और इनका अपडेट जो आया है, बिजनेस अपडेट, वो बड़ा अच्छा है। एल्यूमिना प्रोडक्शन में छत्तीस परसेंट की ग्रोथ है और नई क्षमता जुड़ने से ग्रोथ को सपोर्ट मिल रहा है। vedanta कैसा दिख रहा है आपको चार्ट पे, और आज अगर कोई मूव आता है तो क्या करना चाहिए?
ये अभिषेक जी, अ, अगर vedanta की बात करें तो जो एक बड़ी उछाल आई थी उसके बाद में ये स्टॉक में गिरावट नहीं दिखी है हमें, ये कंसोलिडेट कर रहा है स्टॉक। और अब ये कंसोलिडेशन में अ, अगर ये शॉर्ट टर्म मूविंग एवरेजेस के ऊपर फिर से निकल जाता है, अ, तो मेरे हिसाब से अ, ऊपर के तरफ जो इमीडिएट टारगेट रहेगा वो 504 505 के रेंज में रहेगा। तो इसमें तेजी अ, बनाए रखनी है, आपको होल्ड करना है ये स्टॉक। और नीचे की तरफ इसका सपोर्ट बन चुका है 436 पे, तो 436 का एक स्टॉप लॉस लगा के रखे, जब तक उसके ऊपर चल रहा है मेरे हिसाब से ये 505 तक बहुत जल्द फिर से चल।